हम लोग प्रार्थना कर लेते हैं और उसके साथ ही हम लोग आज का दिन आरंभ करेंगे। परमेश्वर पिता, मैं दुआ माँगता हूँ यीशु के नाम से जितने भी लोग आज प्रभु जी इकट्ठे हैं कि हम एक साथ मिलकर अध्ययन कर सकें आपके वचन से और आपके प्रभु जी दिए गए प्रभु जी संदेश को समझ सकें। हम प्रार्थना करते हैं हमारे मनों को, हमारे ज्ञानों को खोलिए प्रभु जी, और प्रत्येक भाई और बहन जो यहाँ पे उपस्थित है प्रभु जी, उनको आशीष दीजिए। हमारी सहायता कीजिएगा प्रभु जी कि आपके वचन को हम प्रभु जी प्यारे परमेश्वर पिता पूरी गंभीरता के साथ प्रभु जी समझ सकें, पढ़ा सकें और प्रभु जी सीख सकें कि आपकी मंशा हमारी जिंदगी में क्या है। क्योंकि प्रार्थना प्रभु यीशु के नाम से करते हैं, आमीन।
आमीन आमीन।
आमीन आमीन। हम लोग ने कल दो जो है किताबों का अध्ययन किया था, प्रेरितों का काम और उसके बाद में पहला कुरिन्थियों। और जैसा मैंने पहले कहा कि कुरिन्थ की जो किताब है वो पौलुस ने कुरिन्थ के विश्वासियों को लिखी थी और ये जो पत्र था उन विश्वासियों को लिखा गया था जो लोग विश्वास में आए थे अपने पापी जीवन को छोड़ करके। और यहाँ पे आपको जानकारी मिलेगी कि कई तरह की चुनौतियाँ, समस्याएँ थी और जिसको पौलुस जो है ठीक करना माँगता था और इसी कारण से वो जो है संदेश को लिखता है। और यहाँ पे आपको मैंने इसका जो है आ, सार भी आपके साथ में मैंने शेयर किया था कि किस प्रकार से उनके बीच में वाद विवाद था, अलगाव था। उसके बाद में उनके पास में विवाह को लेकर के कई प्रश्न चिन्ह थे और उन वो लोग जो है देखना मांगते थे किस प्रकार से वे आत्मा से भर जाएँ और आत्मा के अनुसार चलें। प्रेरितों काम जब आप अध्ययन करते हैं तो यहाँ पे आपको जानकारी मिलेगी कि किस प्रकार से एक आम विश्वासी जो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करता है, एक आम विश्वासी वो भी जो है पवित्र आत्मा से भर सकता है। और प्रेरितों काम का पहला अध्याय का आठ पद में जहाँ पे प्रभु यीशु ने वादा किया था कि जब तक तुम सामर्थ ना पाओ यरूशलेम में टिके रहना, तुम पर पवित्र आत्मा आएगा, तुम सामर्थ पाओगे और तुम यहूदिया, सामरिया और पृथ्वी के छोर तक मेरे गवाह होगे। और इसी बात को हम लोग जो है देखते हैं दूसरे अध्याय में कैसे जो है 120 लोग प्रार्थना कर रहे थे और वहाँ पे पवित्र आत्मा उतरा, पतरस ने पहला प्रचार किया और करीब 3000 लोग विश्वास में आ गए। जब आप Corinthians किताब को पढ़ते हैं तो आप वहाँ पे भी 12 अध्याय में भी और 14 अध्याय में भी सेम चीज आप पाएँगे कि पौलुस निवेदन कर रहा है कि आप में से प्रत्येक व्यक्ति पवित्र आत्मा से भर जाए और उसके दान वरदानों से भर जाए।
पौलुस जो है इनकरेज कर रहा है कि तुम अन्य अन्य भाषा बोलो और तुम भविष्यवाणियाँ करो। मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूँगा क्योंकि हम लोग जो है बाइबल का अध्ययन कर रहे हैं, तो इसलिए जो है जरूरी होता है कि हम लोग जो है प्रभु के वचन को हम लोग देखें। सबसे पहली बात मैं फैक्ट आपको बता दूँ कि जो पवित्र आत्मा का दिया जाना है उसके कुछ कारण हैं। सबसे पहला कारण जो प्रभु यीशु मसीह ने पवित्र आत्मा देने के लिए हमें कहा, उसका सबसे बड़ा कारण यह है, अगर आप पढ़ेंगे यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका जो है चौदह, पंद्रह और सोलह अध्याय, वहाँ पे इसने प्रभु ने लिखा है, मैं तुम्हें अनाथ नहीं छोड़ूँगा, मैं तुम्हें एक सहायक दूँगा। तो पवित्र आत्मा क्या है? हमारा गार्जियन है, हमारा पिता है, है ना? क्योंकि प्रभु ने कहा मैं तुम्हें अनाथ नहीं छोड़ूँगा। तो जब उसने कहा मैं तुम्हें अनाथ नहीं छोड़ूँगा, इसका अर्थ यह है कि प्रभु जो है हमको पवित्र आत्मा दे रहा है। वो पवित्र आत्मा दे रहा है हमें, क्यों? क्योंकि वो पिता है हमारा। तो पवित्र आत्मा का दिया जाने का सबसे पहला कारण है कि प्रभु ने हमें अकेला नहीं छोड़ा है, अनाथ नहीं छोड़ा है, और हमारे साथ में जो है पवित्र आत्मा है, हमारे बीच में पवित्र आत्मा है। तो आपको और मुझको जो है जानकारी होनी चाहिए कि पवित्र आत्मा हमें परमेश्वर ने, प्रभु यीशु मसीह ने इसलिए दिया ताकि हम अपने आप को अकेला महसूस ना करें। तो अगर आप और मैं पवित्र आत्मा से भरे हुए हैं, इसका अर्थ है कि हम लोग जो हैं प्रभु के संपूर्ण उपस्थिति में हैं और अकेले बिल्कुल नहीं हैं, अकेले बिल्कुल नहीं हैं। तो आप गाँव में भी हैं तो पवित्र आत्मा आपके अंदर में है, पवित्र आत्मा आपके भीतर में है, तो इस कारण से आप अकेले नहीं हैं। तो पवित्र आत्मा का दिया जाना, पवित्र आत्मा का ज्यादा सवाल है, पवित्र आत्मा का दिया जाना, ये इस बात को बताता है कि आप और मैं, हम लोग पवित्र आत्मा से भरे हुए हैं, अर्थात हम अकेले नहीं हैं। हमारे साथ में हमारा जो है काउंसलर है, हमारा सलाहकार है, हमारा सहायक है, है ना। आ, कई बार सहायक जैसे बोलते तो हमको लगता है सहायक का मतलब सामान वामान उठाने वाला या चपरासी या, या जो है आ, कुछ सब इधर उधर करने वाला कोई होगा, चाय वाय पिलाने वाला। सहायक का मतलब वो नहीं, सहायक का मतलब है हमारे संकट के समय में, हमारी समस्या के समय में आसानी से जो उपलब्ध हो जाए, है ना, वो हमारा असिस्टेंट नहीं है, वो हमारा काउंसलर है, वो हमारा पिता है, वो हमारा पिता है, है ना। तो कई बार हम लोग को लगता है कि परमेश्वर हमें सहायक देगा, अर्थात हम लोग को कोई रामू टाइप का आदमी जो जो है मदद वदद करे, चपरासीगिरी करे, ऐसा नहीं है। पवित्र आत्मा जो है उसके लिए नहीं दिया गया है। पवित्र आत्मा हमारा पिता है, हमारा मददगार है, हमारा काउंसलर है, हमको वो सलाह देता है और हमको जो है साथ देता है। दूसरा जो कारण है पवित्र आत्मा दिए जाने का, उसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं प्रेरितों काम एक अध्याय के आठ पद में क्या लिखता है, तुम पर सामर्थ, तो तुम, तुम पर सामर्थ है ना, तुम सामर्थ, जब तुम पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तुम सामर्थ पाओगे। जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तुम सामर्थ पाओगे और यरूशलेम, यहूदिया, सामरिया, पृथ्वी छोड़कर तुम मेरे गवाह होगे। तो पवित्र आत्मा हमें क्यों दिया गया है? ताकि हम उसके गवाह बन जाएं, उसके गवाह बन जाएं। पवित्र आत्मा के दिए जाने के ये दो कारण हैं प्रियो, दो कारण हैं। वो हमारे को सहायता करे, हमारी मदद करे, हमारा मददगार बने। वो हमारा पिता है जो हमारे साथ रहता है, हमें अनाथ नहीं छोड़ता, अकेला नहीं छोड़ता है। दूसरा कारण है कि वो हमें, हम गवाह बन जाएं, हम गवाह बन जाएं। पवित्र आत्मा और इसके अलावा कोई कारण नहीं है जो हमें दिया गया है। तो पवित्र आत्मा को आप और मैं हल्के रूप में ना लें, पर पवित्र आत्मा से हम भर जाएं। इसी कारण से पौलुस बार बार निवेदन करता है, तुम आत्मा से परिपूर्ण होते चले जाओ, तुम आत्मा से परिपूर्ण हो जाओ। पर यहाँ पे जो है हम लोग पाते हैं, दो बातें जो है मैं आपको सामने रखना चाहूंगा, दो बातें। पहला कुरिन्थी किताब उसका जो है बारहवां अध्याय है ना, आपके पास बाइबल तो निकाल लें। पहला कुरिन्थियों किताब बारहवां अध्याय है ना, उसके पहले पद में क्या लिखा है, हे भाइयों मैं नहीं चाहता कि आत्मिक वरदानों के विषय में तुम जो है अनजान रहो। आत्मिक वरदानों के प्रति। चौथा पद कहता है, वरदान तो विभिन्न प्रकार के हैं परंतु आत्मा एक ही है, और सेवाएं भी कई प्रकार के हैं परंतु प्रभु एक ही है। प्रभावशाली कार्य भी अनेक प्रकार के हैं परंतु परमेश्वर एक ही है जो सब में सब कुछ करता है, परंतु प्रत्येक को सबकी भलाई के लिए आत्मिक वरदान दिया जाता है। किसकी भलाई के लिए? सबकी भलाई के लिए। पवित्र आत्मा जो दिया गया है हमें, वो सबकी भलाई करने के लिए दिया गया है, है ना। तो सबके भलाई के लिए हमें आत्मिक वरदान मिला है। क्या लिखता है आठवें पद से, क्योंकि एक को आत्मा के द्वारा बुद्धि का वचन, दूसरे को उसी आत्मा के द्वारा ज्ञान का वचन दिया जाता है, किसी को उसी आत्मा से विश्वास का तथा किसी को उसी आत्मा से चंगा करने का वरदान दिया जाता है। परंतु किसी को सामर्थ्य काम की शक्ति, किसी को नबूवत करने का मतलब भविष्यवाणी करने की शक्ति, किसी को आत्माओं की परख, किसी को भिन्न भिन्न प्रकार की भाषा बोलने और किसी को भाषाओं का अर्थ का वरदान दिया जाता है। तो यहाँ पे करीब नौ वरदान जो है पवित्र आत्मा के हमें दिए गए हैं। तो आप को ये वरदान पाने चाहिए। अगर आप विश्वासी हैं, प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलते हैं, पवित्र आत्मा से आप भरे हुए हैं, आप इन वरदानों के पीछे लगिए। कई बार जो है तवज्जो होते हैं, अब हमारे जो पास्टर होते हैं बेचारे सीधे होते हैं, जय मसीह की सिस्टर करके आपके घर में आते हैं, आपकी दुखड़े को सुनते हैं, आपकी समस्याओं को सुनते हैं, प्रार्थना करते हैं, चले जाते हैं। फिर कई बार पूरी रात बैठ के आपके लिए प्रार्थना करते हैं। कई बार वो पाएँगे वो लोग भविष्यवाणी नहीं कर रहे हैं, कई बार आप पाएँगे वो उतनी चंगाई नहीं कर रहे हैं जैसा आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं। कई बार जो है चिन्ह चमत्कार वो नहीं कर रहे हैं। कई बार लगेगा कि उनके पास ज्यादा ज्ञान नहीं है, वचन नहीं है, वचन कई बार आपको लगेगा ऐसा, और आप ढूंढना शुरू कर देंगे। और कई बार हम लोग जो है यूट्यूब के मेहरबानी से और फेसबुक के दया से हम लोग ढूंढ ढांढ के निकाल लेते हैं ऐसे प्रचारकों को, ऐसे भविष्यवक्ताओं को, और हम लोग उनके पास में जाते हैं। तो बात वही हो गई कि पहले जब हम अविश्वासी थे तो तोता वाले के पास चले थे, तोता वाला हमारा भविष्य बताता था। हम लोग राशिफल पढ़ते थे, हम किसी बाबा के पास जाते थे। विश्वास में आने के बाद में भी हमारे अंदर से वो प्रवृत्ति गई नहीं है, हम भविष्यवक्ताओं को ढूंढ रहे हैं। पर परमेश्वर का वचन कहता है तुम आत्मिक वरदानों के धुन में रहो, तुम भविष्यवाणी करो, तुम भविष्यवाणी करो। और चौदहवां अध्याय पढ़ेंगे, अगर आप जैसे ही चौदहवां अध्याय पढ़ते हैं तो यहाँ पे आपको स्पष्ट जानकारी मिलेगी। पौलुस कहता है मैं चाहता हूं तुम में से हर एक भविष्यवाणी करे, है ना। भविष्यवाणी क्या करे? ये ना बताए कि तुम्हारा शादी जो है 2022 तक टल गया है, है ना। मैं तुम्हारे बटुए में यह मोटी गड्डी देख रहा हूं, मुझे गड्डी क्यों नजर आ रहे हैं, गड्डी क्यों नजर आ रहे हैं, पैसा क्यों नजर आ रहा है, है ना। ऐसे आपको सैकड़ों भविष्यवक्ता मिलेंगे प्रभु यीशु मसीह के, ठीक है, जो जो कह देंगे मैं देख रहा हूं एक हवाई जहाज, तुमको देख के हवाई जहाज क्यों नजर आ रहा है, तुमको देखते हवाई जहाज नजर आ रहा है, मतलब तुम विदेश जाने वाले हो। ये जो जो फंतासी, ये ये बेहुदा जो भविष्यवाणी है, इसका पवित्र आत्मा के दान वरदान से कोई संबंध नहीं है। याद रखिए, अन्य अन्य भाषा, चौदहवां अध्याय पढ़िए तो वहां पे अन्य अन्य भाषा के बारे में लिखा है। वो कहता है मैं चाहता हूं कि तुम में से प्रत्येक अन्य अन्य भाषा बोले और उनसे बढ़कर मैं चाहता हूं तुम भविष्यवाणी करो। पौलुस लिखता है, है ना। और चौदहवां अध्याय निकाल लीजिए, मैं इसको एक्सप्लेन करता हूं। प्रेम का पीछा करो, फर्स्ट Corinthians चैप्टर 14, पहला कुरिन्थियों चौदह अध्याय। प्रेम का पीछा करो और आत्मिक वरदानों की धुन में रहो, विशेष करके तुम भविष्यवाणी करो। क्योंकि जो अन्य भाषा बोलता है वो मनुष्य से नहीं परंतु परमेश्वर से बातें करता है, क्योंकि उसको कोई नहीं समझता, परंतु वह आत्मा में भेद की बातें बोलता है। परंतु जो भविष्यवाणी करता है वह आत्मिक उन्नति, उपदेश और सांत्वना देने के लिए मनुष्यों से बोलता है। जो अन्य भाषा बोलता है अपनी ही उन्नति करता है, परंतु जो भविष्यवाणी करता है वो कलीसिया की उन्नति करता है। कितनी बेहतरीन बात है ना यहाँ पे। भविष्यवाणी क्यों करना है हमें?
आप भविष्यवक्ता को मत ढूंढिए, आप खुद भविष्यवक्ता बनिए। पर भविष्यवक्ता का काम क्या है? कलीसिया की आत्मिक उन्नति होनी चाहिए, है ना। धनी मत बनाइए लोगों को। यीशु के नाम से मैं देखता हूं भविष्यवाणी करता तुमसे परमेश्वर यहोवा यो कहता है, तुम 15 दिन के बाद में तुमको जो है लॉटरी लगने वाली है। ये नहीं, ये भविष्यवाणी नहीं है। आप जो है जनता की जिंदगी से खिलवाड़ कर रहे हैं। भविष्यवाणी क्या होनी चाहिए? मेरी जिंदगी में बहुत से बार भविष्यवाणियां हुई हैं, बहुत से बार। कई बार प्रभु के दासों सिर में हाथ रख के दुआ मांगी मेरे सर पर। मुझको याद है जब मैं एक बार मैं बड़ा निराश होकर के चर्च में गया हुआ था, बहुत निराश था। मुझे लगता था मुझे अपनी जिंदगी समाप्त कर लेनी चाहिए। और मैं बड़ी निराशा के साथ में सिर झुका के बैठा हुआ था कलीसिया में, और प्रार्थना चल रही थी। फ्राइडे का प्रेयर था, प्रार्थना चल रही थी, और उस प्रार्थना में, अ, जो है हमारे पास्टर जी जो थे आराधना कर रहे थे, गा रहे थे गाना, और अचानक से उन्होंने गाना गाना रोक दिया और कहने लगे, मेरे बेटे मैंने तेरे दुख को देखा है, मैं जानता हूं तू इस समय गहरी संकट में से होकर के जा रहा है, पर तुझसे परमेश्वर तेरा पिता यो कहता है, निराश मत हो, मत घबरा, मैं तेरे साथ हूं, मैं तुझे छोड़ा और त्यागा नहीं है, मेरी नजर तुझ, तुझ पर है, ठीक है, और मैं तुझे उठा के फिर से खड़ा करूंगा। That's it. और आपको बड़ा आश्चर्य होगा, उस समय में मेरे मदर की डेथ हो चुकी थी, मेरे फादर की डेथ हो चुकी थी, मैं बड़ा निराश था। अरे वचन मुझको पहुंचा। वो आराधना कर रहे थे, गाना गा रहे थे हाथों को उठा करके, गिटार बजाते हुए, और ग-, गीत रोक करके उन्होंने इत-, 2 मिनट कहा और मेरी आत्मा उठ के खड़ी हो गई। ये भविष्यवाणी थी मेरे लिए, मैं तेरे साथ हूं। ऐसा कितने बार हुआ है आपकी जिंदगी में? कितने बार हुआ है? कितने बार आपको प्रभु ने इस्तेमाल किया है? आप आत्मिक वरदानों की धुन में रहिए। जो अन्य भाषा बोलता है स्वयं की उन्नति करता है। तो मैं आपको चाहूंगा आप में से प्रत्येक अन्य भाषा बोले। कई बार क्या होता है कि आप घुटने टेक के प्रार्थना नहीं कर पाते हैं, कई बार होता है कि आप आराधना नहीं कर पाते हैं, पर आप अन्य भाषा कहीं भी बोल सकते हैं। साइकिल चलाते हुए, बाइसिकल चलाते हुए, बाइक चलाते हुए, कार चलाते हुए आप अन्य भाषा में स्तुति कर सकते हैं। और अन्य भाषा भेद की बात है प्रियो, भेद की। मैं घंटों अन्य भाषा बोलता हूं। मैं डेली जो है पहले टुकड़े टुकड़े में अन्य भाषा बोलते रहता हूं लगातार दिन भर, दिन भर, क्योंकि जो मेरा काम है बहुत ही हेवी है, ठीक है, बहुत ढेर सारे लोड्स हैं, बहुत सारी जिम्मेवारियां हैं, और मैं लगातार अन्य अन्य भाषा में दुआएं मांगते रहता हूं। परिणाम क्या है कि जब मैं डॉक्टर के पास में जाता हूं तो डॉक्टर कहता है आपका हार्ट जो है बिल्कुल इस पर से कहीं स्ट्रेस नहीं है, तनाव नहीं है आपको, पर जो काम हम लोग के पास है तनाव भरा है जबरदस्त, ठीक है। करीब 100 पास्टरों की जिम्मेदारी है, कलीसिया की ज़िम्मेदारी है, कम्युनिटी की ज़िम्मेदारी है। कोरोना काल में ज़िम्मेदारी और ज़्यादा बढ़ चुकी है, फिर परिवार की, की चुनौतियाँ हैं, पर ऐसे समय में आप बेस्ट जो कर सकते हैं वो है केवल प्रार्थना। और आप अगर आप अन्य भाषा में प्रार्थना कर रहे हैं, इससे बेहतर आपकी जिंदगी में कुछ नहीं हो सकता है, क्योंकि इसका कोई लिमिटेशन और रिस्ट्रिक्शन नहीं है, क्योंकि आप भेद की बातें परमेश्वर से कर रहे हैं। मैं आपको उत्साहित करूँगा, स्पीक इन टंग्स, आप अन्य भाषा बोलिए और साथ ही भविष्यवाणी भी कीजिए। पर भविष्यवाणी में किसी का के, के बिगड़ी मत बनाइए कि किसी को करोड़पति बना दिया, तो भविष्यवाणी कभी भी पर्सनल नहीं होती है, है ना। तो ये शादी ब्याह को कराने को लेकर के वह प्रार्थना मैं कर रहा हूं, मैं देख रहा हूं एक बहुत गोरी सी लड़की चले आ रही है हाथ में फूल और गजरा लेकर। ये सब जो है भविष्यवाणी नहीं से कलीसिया की उन्नति नहीं हो रही है। आप दिल बहला रहे हैं लोगों का, एंटरटेन कर रहे हैं। और मैं जानता हूँ ऐसे भविष्यवक्ता ज्यादा दिन टिकते नहीं हैं, ऐसे टिकते नहीं हैं। असेंबलीज ऑफ गॉड में भी ऐसे काफी भविष्यवक्ता हुए थे, चले गए वो लोग, क्योंकि ये जनता को खुश करने के लिए जितनी भविष्यवाणियाँ उन्होंने की थी उनमें से एक भी पूरी नहीं हुई, क्योंकि भविष्यवाणी नहीं थी, वो ख्यालात थे, कल्पनाएँ थी, दिल बहलाने वाली बातें थी, मीठा बोलने वाली बात थी, ठीक है, इसलिए वो लोग चले गए। पहला Corinthians किताब आप जरूर पढ़िए, बारह अध्याय चौदह अध्याय। भविष्यवाणी आप जरूर कीजिए, पर भविष्यवाणी का संबंध आपको मैं बता दूँ, भविष्यवाणी का संबंध कलीसिया की उन्नति से है। कलीसिया के अंदर में कैसे भविष्यवाणी करना उसके बारे में लिखा हुआ है, है ना, खास करके चौदह अध्याय में। तो चौदह अध्याय में लिखा हुआ है कि पापी मन फिराएगा अगर भविष्यवाणी ठीक हुई है, है ना। नहीं तो सब लोग धनी बनने जाएँगे, आप भी महाराज बाबा बन के बैठे रहेंगे, ठीक है, है ना। मैं क्यों जो है मुझको जो है ये लाल और हरा चटनी नजर आ रहा है, है ना। आप समोसा खाते हैं? हाँ जी। कब खाया था? तीन तारीख को। लाल चटनी खाई, हरी चटनी खाई, हरी चटनी खाई, ठीक है, कल से लाल खाओ, कृपा आने लग जाएगी। मसीह का आत्मा इन सब कामों के लिए हमें नहीं दिया गया है, है ना। मसीह का आत्मा हमें दिया गया है कि हम अन्य अन्य भाषा में परमेश्वर से जुड़े, व्यक्तिगत हमारी उन्नति हो और भविष्यवाणी करें ताकि कलीसिया की उन्नति हो। तो आप जो है ध्यान रखें, भविष्यवाणी कभी भी जो है किसी की बिगड़ी बनाने के लिए, मतलब उसको गदगद कर दिया अचानक से, आ, मुझे क्यों गड्डी नजर आ रही है करके आप चालू हो गए, या मोटी गड्डी नजर आ रही है मुझे, ठीक है, आपको और आपके मुँह से लार टपकने लगी, सच में परमेश्वर मुझे इतनी मोटी गड्डी देने जा रहा है।
इतने काम नौकरी तो छोड़ के घर में बैठे कहाँ से गड्डी वड्डी आएगी? कागज़ की गड्डी भी हो सकती है, अखबार की गड्डी भी हो सकती है है ना? कुछ भी गड्डी हो सकती है। यह मोटी गड्डी नज़र आ रही है, मैं प्रभु देने जा रहा है तुम्हें गड्डी, ठीक है? Let's not get entertained. हम लोग को किसी का जो है मनोरंजन नहीं करना है प्रियो। हम लोग खुदावंत के लोग हैं, कलीसिया की उन्नति के लिए भविष्यवाणी करनी है। एनीवे, सेकंड कुरिन्थी में हम लोग आ जाएँगे। कुरिन्थ की, की, की किताब में दूसरा जो है पत्र कुरिन्थ को जो लिखा है, लेखक का नाम है पौलुस, और यहाँ पे जो है मुख्य मुद्दा क्या है, ठीक है, मुख्य मुद्दा जो यहाँ पे थोड़ा सा गुप्त है, ठीक है, और यहाँ पे ऐसा लगता है मानो कि पौलुस जो है अपने नेतृत्व को के बारे में जानकारी दे रहा है, नेतृत्व के बारे में जानकारी दे रहा है। ऐसा लगता है कि जैसे उसने पहला पत्र लिखा कुरिन्थ की कलीसिया को, लोग चढ़ गए, क्या है पौलुस होता कौन है, वो क्या भविष्यवक्ता है क्या? उसने कह दिया महिलाएँ कलीसिया में चुप रहें। ऐसा होता है क्या कलीसिया चुप रहे और ये तोड़ फोड़ अलगाव और जो है कलीसिया के अंदर में जो है फूट पड़ी हुई है, पौलुस होता कौन है? लोगों ने ये प्रश्न किया कि तो उस तो दूसरा पत्र लिखता है ये बताने के लिए कि तुम्हारे बहुत सारे अगुवे होंगे पर पिता, आत्मिक पिता मैं ही हूं। तो दूसरे, दूसरा कुरिन्थ की, दूसरा कुरिन्थियों पौलुस लिखता है कुरिन्थ की कलीसिया को ये समझाने के लिए कि भाई मुझको भी जो है परमेश्वर ने आत्मिक बुलाहट दी है। तो एक तरह से अपने जो नेतृत्व है वो उसको जो है सामने रख रहा है कि मैंने बहुत मेहनत की है तुम्हारे लिए। नथिंग रॉन्ग। अगर कोई पास्टर आपसे कहता है कि भाई तुमको मैंने दलदल में से खींच के निकाला, कोई बुरी बात नहीं है, कोई बुरी बात नहीं है। पास्टरों को ये सौभाग्य है कि वे लोगों की जिंदगी बनाते हैं, तो आप कभी बुरा ना माने। पा, पास्टर जी तो हमारे उदाहरण दे देते हैं कलीसिया में, बार बार गिनाते रहते हैं कि मैं जब ये लोग फटे कपड़े पहन के घर में बैठे थे, मैं गया राशन लेकर के इनको देकर आया। हर गवाही में बताते रहते हैं पास्टर की उनको इनकी साइकिल पंचर थी मैंने बदलवाई, है ना। बुरा ना माने, आपका आत्मिक पिता, आपका आत्मिक अगुवा अगर आपको कहीं ना कहीं पे जो है उदाहरण के तौर पे उपयोग कर रहा है, आप नम्रता के साथ उसको स्वीकार कीजिए, बुरा बिल्कुल ना माने, बुरा बिल्कुल ना माने। तो दूसरा कुरिन्थी के किताब में पौलुस अपने आत्मिक नेतृत्व को बता रहा, अपनी अहमियत बता रहा उनसे कि, कि कैसे प्रभु ने उसको बचाया, किस प्रकार से प्रभु ने उसको जो है उठा के खड़ा किया। ये जो है हम लोग को पढ़ने को मिलता है दूसरा कुरिन्थियों की किताब में। और इसमें बड़ा इंटरेस्टिंग बात एक और मैं बता दूं आपको, जब आप, आप जो है दूसरा कुरिन्थियों की किताब पढ़ते हैं तो यहाँ पे जो सबसे मुद्दा वो ये है, पौलुस अपने दुख के बारे में भी यहाँ पे बात करता है, अपने दुख के विषय में बात करता है। तो हम लोग सार देख लेते हैं, यहाँ से आपको आइडिया मिलेगा। ठीक है, सार। तो सार क्या है यहाँ पे? दूसरा Corinthians किताब पहले अध्याय में आ, पहला अध्याय जो है परमेश्वर के बारे में लिखा हुआ है। परमेश्वर जो है, जो हम पर, हमको जो है हर तरह से सोहलियत देता है। दूसरा जो अध्याय है उसमें पापियों को कैसे क्षमा मिलेगी और नए लोगों को कैसे सेवकाई की जाए, इसके बारे में लिखा हुआ है। जब आप अध्याय तीन पढ़ते हैं तो आपको जो है वाचा की, नई वाचा की महिमा के बारे में जानकारी मिलेगी तीसरे अध्याय में कि नई वाचा जो प्रभु ने हमारे साथ बांटी है, है ना, कवनेंट जो वादा किया है, ठीक है, उसमें कितना अभिषेक है। नंबर चार जो है मिट्टी के बर्तन के बारे में है, आप जरूर इसे पढ़िए आज रात। बहुत खूबसूरत यहाँ पे वर्णन आया है कि हमारा धन मिट्टी के बर्तनों में रखा हुआ है। बहुत ही खूबसूरत है। The treasures in the jars of clay, हमारा जो धन है मिट्टी के बर्तनों में रखा है, अध्याय चार। बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आप इसको जरूर पढ़ना, अंडरलाइन करना। नंबर पांच, हमारा स्वर्गीय स्थान, उसके बारे में जानकारी है पांचवें अध्याय में। और जो है, है समझौते की सेवकाई या, या बीज बचाव की जो मेल की सेवकाई है ना, मेल मिलाप की सेवकाई के बारे में भी पांचवें अध्याय में आया है। आज छठवें अध्याय में पौलुस अपने दुख को लिखता है कि कितना उसने मेहनत किया है, कितना कष्ट उसने झेला है। छठवें अध्याय में मिलेगा कि पौलुस ने बहुत मेहनत की सेवकाई के लिए, कष्ट झेले। अध्याय सात, पौल, पौलुस अपनी खुशी के बारे में लिख रहा है। आठवें अध्याय में आप पाएंगे कि हम लोग को किस प्रकार से देना चाहिए, जनरसिटी, हम लोग को जो है दया दिखानी चाहिए, जनरस, जनरस मतलब खुल के देने, देने वाला, नाप नाप के नहीं, खुल के देने वाला, उसके बारे में लिखा हुआ है आठवें अध्याय में। और आठवां अध्याय जो है, अगर आप अपने कलीसिया को सिखाना चाहते हैं या आप सीखना चाहते हैं देने के बारे में, तो यहाँ पे आपको इसकी जानकारी जरूर मिलेगी कि, कि जो है अ, देना क्या होता है ना, जिस नाप से हम नापते हैं उसी से हमारे लिए भी नापा जाएगा। ये स्पष्ट पौलुस की शिक्षाएं हैं। अध्याय नौ जो है फिर से इसी का कंटिन्यूएशन है, शोइंग जनरोसिटी। खास करके आपको छठवें पद से पढ़ने का मिलेगा कि हम लोगों को, को हम लोगों ने जितना बिखेरा है उतना ही ज्यादा बटोरा है। अध्याय दस, मैं देने के बारे में एक लाइन कह दूं कि परमेश्वर को जो देने का जो सिस्टम है ये हमारे लिए तैयार किया परमेश्वर ने, अपने लिए नहीं, हमारे लिए। क्यों? क्योंकि ये जो है, अगर आप पढ़ेंगे मन्ना के बारे में, मन्ना पुराने नियम में, तो मन्ना की एक खासियत है कि रोज सुबह फ्रेश आता था। और कोई व्यक्ति ये सोच के रख लिया, यार क्या पता कल नहीं गिरा तो फिर क्या होगा, हो सकता है कल ना गिरे, तो वो खाता था दिन भर और संभाल के रख लेता था रात के लिए कि कल का देखते हैं, कल का नहीं गिरा तो फिर क्या होगा। पर वो रात भर में वो सड़ जाता था। क्यों? क्योंकि परमेश्वर उनको प्रतिदिन खिलाता था। जिस प्रकार से चिड़ियों के साथ है कि चिड़ियाँ जो हैं प्रतिदिन खाती हैं, पर उनका कोई स्टोरेज नहीं है, कहीं वो डब्बा डुब्बी रख रखा है, रीच फ्रीज रख रखा है ना, बोरा वोरा रख रखा है, ऐसा कुछ नहीं है। चिड़िया जैसे फ्रेश खाती है वैसे ही परमेश्वर जो है फ्रेश हमको देना चाहता है। तो बिखेरना परमेश्वर के राज्य के लिए ये हमारी बेनिफिट के लिए है कि जब हम, हमने सौ बिखेरा है तो ये अपने साथ दस गुना हमारे लिए लेकर के आता है। जब हमने हजार बिखेरा तो ये अपने साथ में दस गुना लेकर के आता है। ठीक है, तो हम लोग को बिखेरना जरूरी, बिखेरने का अर्थ ही नहीं बिखेर दिया। पास्टर जी आपने कहा था तो मैं क-, सुबह उठते ही सौ सौ नोट बिखेर दिया रोड में जा करके, ऐसा नहीं है। बिखेरने का अर्थ है परमेश्वर के राज्य में बड़ी ईमानदारी से जीना। तो आपको जो है तीन चीजें करनी चाहिए रोज। नंबर एक, आप परमेश्वर को दीजिए, तो उसको परमेश्वर देने का परमेश्वर के भवन में भेंट चढ़ाइए, अपना दशमांश दीजिए। नंबर दो, आप अपने परिवार को दीजिए, अपने बच्चों, अपने पत्नी, अपने माँ बाप, अपने भाई बहन के लिए बेहतर इंतजाम करें, सेविंग करें। नंबर तीन, आप समाज को दें कि दुनिया में आज बहुत से लोग भूखे प्यासे सो रहे हैं, आप उन्हें दें। एनीवे, अध्याय दस, पौलुस अपनी सेवकाई के बारे में कहता है। ग्यारह अध्याय में पौलुस जो है झूठे भविष्यवक्ताओं की पोल खोलता है, साथ ही कहता है सच्चा भविष्यवक्ता, अ, सच्चा प्रेरित मैं ही हूं। और यहाँ पे जो है पौलुस अपने दुख के बारे में जो है लिखता है। तो मैं आपको उत्साहित करूँगा, आप सो, आप, जो है ग्यारह अध्याय के सोलह पद से लेकर के आप जो है, आ, लगातार पढ़िए इक्कीस पद तक, और इसको अंडरलाइन जरूर कीजिए अपने बाइबल में, सोलह से इक्कीस। ठीक है, बहुत खूबसूरत वर्णन है यहाँ पे, बहुत ही खूबसूरत वर्णन है, आप पढ़िए इसको कि किस प्रकार से पौलुस दुख उठा रहा है, है ना। आजकल जो हम लोग का तकलीफ ये हो जाता है कि हमें मिल नहीं रहा है, पर यहाँ पे जो है लिखता है कि किस प्रकार से उसने कोड़े खाए, किस प्रकार से उसका जहाज टूट गया, किस प्रकार से वो भूखा सोया, किस प्रकार से वो जंगली जानवरों के मध्य रहा, किस प्रकार से वो जो एक, एक टापू में, में जाके गिरा, लिखा हुआ है बाइबल में उसकी, उसकी कहानी पूरी। आप जरूर जो है ग्यारहवें अध्याय को पढ़िए। बारहवां अध्याय जो है, आ, आ, पौलुस के दर्शन के बारे में है और साथ ही उसके शरीर में जो कांटा चुभ पाए गए उसके बारे में लिखा हुआ है। तेरहवां अध्याय जो है, अ, अंतिम, अ, जो है चेतावनी और अभिवादन के साथ में समाप्त होता है। इस प्रकार से हम लोग आ जाते हैं गलतियों की किताब में।
गलतियों, है ना। तो इसको हम लोग पढ़ते हैं जब गलतियों की किताब, तो जैसे मैंने पहले कहा था जब मैं छोटा बच्चा था तो गलतियों की किताब सोचता था बहुत ढेर सारी गलती होगी, है ना, या कितने ढेर सारी गलती की होगी तो उसकी लिस्ट विस्ट होगी इसमें, है ना, कि जो प्रभु के लोगों ने गलतियां की है तो शायद लिखा होगा, इसलिए लिख दिया गलतियों की किताब, या प्रिंटिंग में मिस्टेक हो गया होगा, इसमें बहुत सारी गलतियां होंगी, इसलिए गलतियों की किताब है। आपको बता दूं, गल, जो ग-, गलती किताब नहीं है, ये गलातियों की किताब है। गलातिया जो है जगह का नाम है, गलेशियंस अंग्रेजी में कहते हैं। गलातिया जगह का नाम है और गलातिया के रहने वालों को गलातियों कहा गया है। जैसे भारत में रहने वालों को भारतीय कहा जाता है, वैसे ही गलातिया के रहने वालों को गलातियों कहा गया है। लेखक कौन है? पौलुस ने लिखा। इसके यहाँ पे डेट भी हमारे पास में है, अ, करीब सन 55 से 60 के बीच में इस, अ, जो है, है लेटर को लिखा गया। मुख्य विषय क्या है, मुख्य मुद्दा क्या है इसमें? मुख्य मुद्दा यह है कि विश्वास के द्वारा धर्मी ठहराए जाने का बचाव किया गया है और जो लोग यहूदी प्रथा को प्रमोट कर रहे थे चर्च में, उसके विरुद्ध में पौलुस जो है लिख रहा है। तो जब आप गलतियों की किताब पाएंगे तो वहां पाएंगे कि हमारा जो उद्धार है परंपराओं, रीति कुरीतियों के कारण से नहीं हुआ, हमारा उद्धार जो है विश्वास से हुआ है, विश्वास से हुआ है। तो गलाती किताब जब आप पढ़े तो आप ध्यान रखिए, यहाँ पे पौलुस लिख रहा है कि उद्धार विश्वास से होता है, कर्मों से नहीं होता है, कर्मों से नहीं होता है। और यहाँ पे जो है, जो लोग यहूदी प्रथा को भी अंदर लेकर के आए थे, नहीं नहीं हम ऐसा कर लेते हैं, नहीं नहीं हम वैसा कर लेते हैं, तो ये गलत है, इसके बारे में लिखा हुआ है। ठीक है, मुख्य पद क्या है? मुख्य पद है अध्याय 5 का 1। मैं आपके लिए पढ़ना चाहूंगा हिंदी में से, अध्याय 5, ठीक है, अध्याय 5 गलतियों की किताब, अध्याय 5 और उसका एक पद मैं आपके लिए पढ़ देता हूं हिंदी में जो लिखा हुआ है यहाँ पे कि, कि किस प्रकार से जो है आ, ये मुख्य पद कहलाता है। मसीह में स्वतंत्रता के लिए हमें स्वतंत्र किया गया है, इसलिए दृढ़ रहो और दासत्व के जुए में फिर ना जुतो, दासत्व के जुए में फिर ना जुतो। मसीह ने स्वतंत्रता के लिए हमें स्वतंत्र किया है, है ना। तो प्रभु ने हमें आजादी के लिए आजाद किया है, इसलिए दृढ़ रहो, पकड़े रहो उसको, और दासत्व के मतलब गुलामी में फिर से मत जाओ।
गुलाम फिर से मत जाओ। अर्थात ये रीति रिवाज और परंपराओं का क्या लेन देना मसीह जीवन में, है ना? कोई मतलब नहीं है इसका। और इसी कारण से जो है, हम ना हमारे हाथ में धाबा है, ना कंठी माला पहनते हम लोग, ना ही हम लोग चंदन टीका करते हैं, ना ही हम लोग सफेद वस्त्र पहनते हैं, ना ही हम लोगों का बैठने का एक कोई स्टाइल है, ना ही चलने का कोई स्टाइल, हमारा कोई स्टाइल विस्टाइल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे किसी भी तरह की रीतियों को, प्रथाओं को और कर्म कांडों का कोई स्थान नहीं है। हमारा उद्धार विश्वास से हुआ है। खत्म हो गई कहानी यहाँ पे। हमारा उद्धार विश्वास से हुआ है। यहाँ पे जो है हम, मैं जो हूँ आपको का जो है एक बार सार में बता दूँ, जब हम लोग इसके अध्ययन करते हैं क्या कहता है पाँच अध्याय जो इसमें। सबसे पहला जो अध्याय है यहाँ लिखा हुआ है और कोई सुसमाचार नहीं, केवल मसीह का सुसमाचार, ठीक है। और पौलुस की बुलाहट के बारे में पहले अध्याय में वर्णन है। अध्याय दो में पौलुस को प्रेरित के रूप में, अपोस्टल के रूप में स्वीकार किया गया है। दूसरे अध्याय में पौलुस पतरस का विरोध भी कर रहा है, क्योंकि पौलुस और पतरस दोनों जो हैं अलग-अलग दिशा में थे। पतरस जहाँ तक कि यहूदी प्रथाओं का, का, का पालन करना चाहता था, पर पौलुस कहता है हम आजाद लोग हैं खुदावंद में, हमें कोई प्रथाओं की जरूरत नहीं है। तीसरा अध्याय जो है विश्वास या व्यवस्था उसके बारे में कहता है, क्या हम व्यवस्था को माने या विश्वास को माने। अध्याय चार जो है पौलुस जो है यहाँ पे थोड़ा चिंतित है गलतियों के विश्वासियों के लिए, और उनको, उनको ये चौथा अध्याय लिख रहा है। अध्याय पांच यहाँ पे मसीह में आजादी के बारे में लिखा हुआ है, मसीह के अध्याय पे, ठीक है। और जब आप लास्ट चैप्टर पढ़ते हैं अध्याय छह, तो यहाँ पे आपको जो है एक जनरल इंस्ट्रक्शन मिलता है। जैसे मैंने कहा पहले पाँच अध्याय फोकस्ड हैं किस पे, हम आजादी के लोग हैं, हम, हमको जो है कर्मकांडों में फिर से वापस दोबारा नहीं फंसना है। तो अध्याय छह आप सबका भला करें, ठीक है, और हम लोग नई सृष्टि हैं उसके बारे में वर्णन आया है गलती किताब से। हम लोग एक और किताब का अध्ययन कर लेते हैं, वह है इफिसियों की किताब। इफिसी है ना, इफिसुस के रहने वालों को इफिसी कहा गया, इफिसुस के रहने वालों को। तो जब आप पर मैं पढ़ेंगे इफिसी की किताब, तो यहाँ पे हम लोगों को पौलुस का पत्र जो कि इफिसी के विश्वासियों को लिखता है उसके बारे में जानकारी मिलती है। डेट, तारीख, ठीक है, रोम में इसे लिखा गया, रोम में, ठीक है।
और रोम में इसे लिखा गया और यहाँ पे रोम में लिखे जाने के साथ साथ जो है इसका जो डेट है वो है सन साठ से सन चौसठ के बीच में जो है इसको लिखा गया है। मुख्य पद क्या है? मुख्य पद है चार अध्याय का तेरह पद, है ना। तो आप इफिसुस के, के पत्री निकाल दी, इफिसियों की पत्री, इफिसियों की पत्री चार अध्याय उसका तेरह पद, चार का तेरह क्या लिखता है यहाँ पे चार के तेरह में? जब तक कि हम सब के सब विश्वास में और परमेश्वर के पुत्र के पूर्ण ज्ञान में एक ना हो जाए, परिपक्व ना बन जाए, अर्थात मसीह के पूरे डिल डुल तक बढ़ ना जाए। चार अध्याय का तेरह पद बहुत स्पष्ट कहता है कि जब तक कि हम सब के सब विश्वास में परमेश्वर के पुत्र के पूर्ण ज्ञान में एक ना हो जाएं, परिपक्व ना बन जाए, अर्थात मसीह को पूरे डुल डुल तक ना बढ़ जाए, तब तक हम लोग को लगे रहना है, तब तक हमको बढ़ते रहना है मसीह में। ये जो है इसका मुख्य पद है। तो मुख्य मुद्दा या विषय क्या है यहाँ पे? इफिसियों का जो मुख्य थीम है, ठीक है, वो है कलीसिया की एकता। तो जब आप इफिसियों किताब पढ़ते हैं तो यहाँ पे कलीसिया की एकता के बारे में पौलुस लिख रहे हैं, कलीसिया में सबको को जो है एक रहना चाहिए, खास करके यहूदी और गैर यहूदियों के बीच में जो जो झगड़े थे उसके बारे में यहाँ पे जो है पौलुस कह रहा है कि हमको एक रहना चाहिए, हमें एक रहना चाहिए। अब इसका जो है मैं सार बता दूं, चैप्टर वाइज सार क्या है। इसके जो जो हम लोग को पास में जो किताब है इफिसियों किताब, जब हम लोग पढ़ते हैं, हैं इसको सिस्टमेटिकली, इसके पूरे छह के छह अध्याय जो हैं हमारे सामने में कुछ बातों को रखते हैं। पहला जो अध्याय है वो है आ, मसीह में आत्मिक आशीष, मसीह में आत्मिक आशीष और धन्यवाद और प्रार्थना। दूसरा अध्याय, मसीह में हमें जीवन मिला है और हम मसीह में एक हैं। जैसे मैंने पहले कहा, मुख्य थीम क्या है? मसीह में एक होना। अध्याय तीन, पौलुस जो कि गैर यहूदियों का या अन्य जातियों का प्रचारक था, उसके लिए वो प्रार्थना कर रहा है। अध्याय चार, मसीह की देह में एकता, मसीह की देह में एकता। अध्याय पांच भी उसी विचारधारा को आगे बढ़ाते हैं, मसीह में एक बने रहें। अध्याय छह, बच्चों के बारे में और माता पिता के बारे में जानकारी तथा परमेश्वर के शस्त्रों के बारे में जानकारी और अंतिम अभिवादन यहाँ पे हम लोग को पढ़ने को मिलता है। मैं आपको उत्साहित करूँगा जब आप पांचवा अध्याय पढ़ें तो खूबसूरत उसकी शुरुआत है, है ना, बी इमिटेटर्स ऑफ गॉड, ठीक है, तुम मसीह का अनुसरण करो, परमेश्वर का अनुसरण करो। बहुत अच्छे ढंग से यहाँ पे शुरुआत करता है। इफिसी किताब पाँच अध्याय उसका पहला पद बहुत ही खूबसूरत शुरुआत है। परमेश्वर का अनुसरण करो, परमेश्वर के सदृश बन जाओ, प्रेम में चलो जैसे मसीह ने हमसे प्रेम किया और सुगंधित सुखदायक भेंट बनकर हमारे लिए अपने आप परमेश्वर के सन्मुख बलिदान कर दिया। बहुत खूबसूरत ये पोर्शन है जिसको आपको पढ़ना चाहिए। मैं आपको इनकरेज करूँगा इफिसी किताब जरूर पढ़िए, क्योंकि यहाँ पे कलीसिया के अंदर में जो कई बार हमारे लड़े झगड़े हो जाते हैं या जातिवाद आ जाता है, मैं जाट, वो राजपूत, ये जुलाहा, ये रैगर, वो दरोगा, वो मीणा, ये बैरवा, ये सब कलीसिया के भीतर नहीं होता है। कलीसिया या मसीहत जातिवाद की घोर विरोधी है और जो लोग जातिवाद के उपासक हैं वे हमेशा कलीसिया का विरोध करती है, क्योंकि मसीह जो है हमेशा हमारे लिए आजादी लेकर के आता है।